हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Ajay yadav और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आप लारावेल के अंदर आप कस्टम कंपोनेंट आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि एक सिंपल एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ जिसका नाम है यहाँ पे Laravel component करके, और इसको हम अपने सबलाइम के अंदर ओपन कर लेते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर ऐड प्रोजेक्ट टू फोल्डर और यहाँ पर मैं इसको इस फोल्डर को ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पर यदि हम ऐड करके यदि हम देखते हैं तो लारावेल हमें रिसोर्सेज फोल्डर के अंदर, व्यूज़ फोल्डर के अंदर हमें एक welcome dot blade dot P H P provide करता है और इसके अंदर कुछ कस्टम एच टी एम एल वगैरह लिखा रहेगा। इसको हम हटा करके यहाँ पर हम लोग सिंपल यहाँ पर हमें हेलो कंटेंट यहाँ पर लिख करके एक बार देखते हैं और मैं यहाँ पर P H P artisan serve कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमें यहाँ पर हेलो नाम से कंटेंट दिख रहा है। अभी हम क्या करते हैं कि एक कंपोनेंट यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं। तो उसके लिए हमें लिखना रहेगा यहाँ पर पी एच पी आर्टिजन में कंपोनेंट और यहाँ पर अलर्ट नाम से। तो जैसे ही आप ये कमांड हिट करते हैं तो लारावेल क्या करता है कि आपको दो चीज़ क्रिएट करके देता है। एक तो व्यूज़ के अंदर एक components नाम के फोल्डर के अंदर आपको alert dot blade dot P H P आपको प्रोवाइड कर देगा जिस नाम से आपने कंपोनेंट क्रिएट किया हुआ है, और दूसरा आपको यहाँ पर व्यू नाम के फोल्डर के अंदर आपको components नाम के फोल्डर के अंदर एक alert dot P H P आपको क्लास भी दे देता है। इस क्लास के अंदर आप जो भी वेरिएबल डिफाइन करते हैं या जो भी फंक्शन आप डिफाइन करते हैं वो आप अपने इस अलर्ट के अंदर यानी कि जो blade डॉट पी एच पी है इसके अंदर आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि सिंपल एक अलर्ट यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ डिव क्लास और यहाँ पे क्लास ऐड कर लेते हैं अलर्ट की। तो यहाँ पर लेट्स से यहाँ पे अलर्ट डेंजर है और इस डिव को हम यहाँ पे क्लोज कर लेते हैं। तो जो ये अलर्ट डेंजर है यानी कि जो ये क्लास है इसके लिए हमें बूटस्ट्रैप की सीडीएन की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं यहाँ से इस सीडीएन को उठा लेता हूँ और इसको हम अपने सिंपल यहाँ पर जो welcome dot blade dot P H P है इसके हेड में हम यहाँ पर डाल देते हैं। ठीक है, तो अभी हमें क्या होगा कि यहाँ पर अलर्ट के लिए आपको लिखना रहेगा एक्स अलर्ट इस तरीके से। एक्स यानी कि वो लारावेल को बता रहा है कि ये कंपोनेंट है जो हम यहाँ पर इंक्लूड कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर सिंपल हमें हेलो दिख रहा है क्योंकि हमने इस कंपोनेंट के अंदर आ, सिंपल यहाँ पर हमने हेलो सिर्फ मैसेज पास किया हुआ था और वो मैसेज हमें यहाँ पर देखने को मिल जा रहा है। ठीक है, तो अभी हमें अलर्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अभी हम क्या करते हैं कि एक और यहाँ से कंपोनेंट क्रिएट करके देख लेते हैं जिसका नाम हम रखते हैं नैव बार। तो मैं यहाँ से अलर्ट की जगह पर लिख देता हूँ नैव बार। अब ये चीज़ भी हमें क्या होगा कि एक हमें यहाँ पर फाइल मिलेगी components के अंदर जो कि होगी नैव बार के लिए, और एक हमें पीएचपी की फाइल मिल जाएगी और इसको हमें यदि यूज़ करना है तो हम इस तरीके से कुछ यूज़ कर पाएंगे, है ना। तो आप देखेंगे यहाँ पर नैव बार है और यहाँ पर हम लोग सिंपल एच टी एम एल वगैरह पास कर सकते हैं। तो एच टी एम एल के लिए हम क्या करते हैं कि वापस से बूटस्ट्रैप का एक नैव बार उठा लेते हैं। तो मैं यहाँ पर नैव बार पर क्लिक करके और इसके ट्राई it your self करते हैं और यहाँ से हम लोग सिंपल इसका जो नैव बार का जो क्लासेस है, है ना, तो वो सभी क्लासेस अपन लोग इसको उठा लेते हैं। मैं यहाँ से इसको कॉपी करता हूँ और इसको सिंपल हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पर लोगों के लिए हम एक यूआरएल दे देते हैं जो कि है हमारा होम पेज का, और सब कुछ एज it is रहने देते हैं। मैं इसको यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ तो अभी देखिए यहाँ पर हमें कंपोनेंट एडेड मिल रहा है, है ना। और यहाँ पे जो हमारी क्लास है इसके अंदर यदि आप कुछ भी लिखते हैं तो वो सब कुछ हमें यहाँ पर कंपोनेंट के अंदर दिख जाएगा। तो अभी हमने नेव बार यहाँ पर ऐड कर लिया है, अलर्ट भी ऐड कर लिया, तो हमें पता चलेगा कि हम किस तरीके से किसी कंपोनेंट को क्रिएट कर सकते हैं और कैसे उसको ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हम क्या करते हैं कि एक और पेज यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं। लेट्स से यहाँ पे पेजेस नाम के फोल्डर के अंदर हमने यहाँ पर contact dot blade dot P H P हमने यहाँ पर क्रिएट कर लिया। यदि आप देखेंगे तो पहले हम लोग कुछ इस तरीके से करते थे कि लेआउट्स के अंदर आपने ऐप बनाया हुआ है, कुछ इस तरीके से हम लोग एक लेआउट नाम की एक फोल्डर के अंदर app dot blade dot P H P create करते थे। अभी हम क्या करते हैं कि लेआउट के लिए हम एक यहाँ पर कंपोनेंट क्रिएट कर लेते हैं। तो मैं उस कंपोनेंट का नाम रखता हूँ, लेट्स से लेआउट रख लेते हैं। तो मैं यहाँ पर रखता हूँ लेआउट, और इस कंपोनेंट के अंदर हम क्या करते हैं कि अपनी जो भी welcome dot blade dot P H P की जो भी कंटेंट है वो सभी कंटेंट हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं, ठीक है। इस चीज़ को हटा करके जो अपना डिव है सिंपल। तो यहाँ से हम लोग क्या करते हैं कि इसको कंट्रोल ए करते हैं और कंट्रोल सी करके यहाँ पर कंट्रोल we कर लेते हैं, ठीक है। तो लेआउट्स के अंदर हमने क्या किया कि अपना पूरा लेआउट्स हमें यहाँ पर डिज़ाइन करना रहेगा। तो मैं यहाँ पर सिंपल अभी क्या करता हूँ कि इस चीज़ को यहाँ से हटा करके यहाँ पर सिंपल हम लोग यहाँ पर कंटेंट लिख देते हैं कि ये हमारा है लेआउट, ठीक है। इसको सेव करते हैं और यहाँ पे जो हमारा कॉन्टैक्ट का जो पेज है यहाँ पर हम लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं कि एक्स लेआउट। अब इसके लिए हम एक राउट यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। तो अभी हमारे पास सिर्फ welcome dot blade dot P H P के लिए राउट है। एक और हम यहाँ पे राउट क्रिएट क्रिएट कर लेते हैं जो कि है हमारा कॉन्टैक्ट के लिए। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ ये हमारा है कॉन्टैक्ट, और वेलकम की जगह पे हमें यहाँ पर लिखना रहेगा कॉन्टैक्ट। इसको हम सेव करते हैं और अपने नैव बार के अंदर चलते हैं और यहाँ पर लिंक के यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं कि ये है हमारा कॉन्टैक्ट का पेज, और यहाँ पर एच आर ई एफ के अंदर हम लोग यहाँ पर कॉन्टैक्ट सिंपल लिख सकते हैं। तो अभी हमने इसके लिए एक जो है लिंक भी हमने क्रिएट कर दिया है नैव बार के अंदर और हमने पेज भी क्रिएट कर लिया है, ठीक है। और यहाँ पर आ, इसको हम वापस से इसको हम यदि रिफ्रेश करते हैं तो हमें यहाँ पर देखिए कॉन्टैक्ट का पेज दिख रहा है। मैं इस पर यदि क्लिक करता हूँ तो ये बोल रहा है कि कॉन्टैक्ट नाम का कोई व्यू नहीं है। अच्छा, वो इसलिए क्योंकि हमने उसे पेजेस फोल्डर के अंदर डाला हुआ है। तो हमें अपने web dot P H P के अंदर यहाँ पर लिखना रहेगा कि ये हमारा पेजेस डॉट कॉन्टैक्ट के लिए। इसको सेव करते हैं। यहाँ पर यदि मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखिए यहाँ पर लेआउट्स आपको दिख रहा है, है ना, जो हमने कंटेंट लिखा हुआ था लेआउट के अंदर। तो अभी हम क्या करते हैं कि लेआउट यहाँ पर हम लोग कुछ डेटा डालना चाहते हैं। लेट्स से मैं यहाँ पर डालना चाहता हूँ कि एच वन के अंदर हम लोग डाल देते हैं कि ये हमारा है कॉन्टैक्ट अस का पेज, है ना। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ कॉन्टैक्ट अस पेज, ठीक है। इसको सेव करते हैं। वापस से यदि मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पर मैं कुछ दिख दिख नहीं रहा है ना। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि ये हमारा स्लॉट का पार्ट आ जाता है। तो यदि आप व्यू जेएस वगैरह पढ़े होंगे या फिर आ, है ना, तो फ्रंट एंड के अंदर जो हमारे फ्रंट एंड के फ्रेमवर्क्स है वो मोस्टली यहाँ पर स्लॉट्स वगैरह यूज़ करते हैं। आप उसके अंदर क्या कर सकते हैं, कस्टम एच टी एम एल वगैरह पास कर सकते हैं या डेटा पास कर सकते हैं।
सेम चीज़ आपको यहाँ पर लारावेल के component के अंदर भी देखने को मिलता है। तो अभी हमें ये दिख रहा है कॉन्टैक्ट अस का जो पेज है वो हमें यहाँ पर दिख रहा है, और यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं कि सिंपल अपना नैव बार ऐड कर सकते हैं। तो मैं हमने यहाँ पर लिखा कि एक्स नैव बार, इसको हम सेव करते हैं, वापस इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देखिए यहाँ पर दिख रहा है हमें कॉन्टैक्ट अस का पेज और हमें नैव बार भी वगैरह सब कुछ देखने को मिल रहा है। यही सेम चीज़ हम क्या कर सकते हैं जो हमने अपने कॉन्टैक्ट अस के अंदर किया हुआ है, यही सेम चीज़ हम लोग अपने welcome dot blade dot P H P के लिए भी कर सकते हैं, जो कि है हमारा होम पेज के लिए, राइट। तो मैं इसको यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस की जगह पे हम लोग लिखते हैं कि ये हमारा है होम पेज, ठीक है। इसको सेव करते हैं, वापस से मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो अब देखिए यदि मैं यहाँ पर जाता हूँ होम पेज पर तो हमें दिख रहा है यहाँ पर होम पेज, कॉन्टैक्ट पर यदि मैं जाता हूँ तो हमें दिख रहा है ये कॉम, है ना, कॉन्टैक्ट अस। तो ये हमारा अभी हमने क्या किया कि सब कुछ हम लोग components के थ्रू कर रहे हैं, जो हमारा लारावेल का component है, राइट। कुछ फॉर्म से रिलेटेड देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि एक मैं यहाँ पर लिखता हूँ पी एच पी आर्टिजन में component फॉर्म और यहाँ पे इनपुट नाम से हम एक component क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको एक फॉर्म फोल्डर के अंदर आपको एक इनपुट डॉट पी एच पी मिल जाएगी। यहाँ पर देखिए components फॉर्म डॉट इनपुट ये लोग यूज़ कर रहे हैं, है ना। और यहाँ पर यदि आप जाएंगे तो components फोल्डर के अंदर भी आपको दिखेगा कि यहाँ पर input dot blade dot P H P आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पर हम एक इनपुट क्लास ऐड कर लेते हैं जो कि है इनपुट, और यहाँ पे फॉर्म कंट्रोल जो भी हमारी सी एस एस है वो हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे एक्स इनपुट और यहाँ पर फॉर्म डॉट इनपुट कर देंगे। यदि मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो अभी देखिए यहाँ पर हमें कुछ इनपुट टाइप का दिख रहा है, लेकिन ये प्रॉपर विजिबल नहीं है, राइट। तो इसको प्रॉपर विजिबल करने के लिए अपन लोग क्या करते हैं कि जो हमारा यहाँ पर लेआउट्स है इसको हम अपने कंटेनर के अंदर डाल देते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ क्लास कंटेनर और इस स्लॉट को हम उसके अंदर रख देते हैं और यहाँ से डिव हम लोग यहाँ पे क्लोज कर देते हैं, ठीक है। तो अभी क्या हुआ कि ये प्रॉपर मार्जिन वगैरह ले लेगा लेफ्ट और राइट से। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो अभी देखिए हमें इनपुट यहाँ पर सेंटर में हमें देखने को मिल रहा है, है ना। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं कि एक इनपुट अपने लिए क्रिएट कर सकते हैं। बट हम लोग क्या चाहते हैं कि यहाँ से मैं टाइप भी पास कर सकूँ। लेट्स से यहाँ पे मैंने यहाँ पर पास किया टाइप टेक्स्ट होना चाहिए, प्लेस होल्डर यहाँ पर होना चाहिए, है ना। तो ऐसा होता है कि कभी-कभी हमें प्लेस होल्डर की ज़रूरत पड़ती है, कभी टाइप की ज़रूरत पड़ती है चेंज करने की, तो वो सब चीज़ें हम यहाँ से करना चाहते हैं। बट ये देखिए अभी ये प्रॉपर विजिबल नहीं है यहाँ पर, है ना। वो ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ एट्रीब्यूट्स हैं जो आप ऐड करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर component के अंदर आपको डालना रहेगा। बाय डिफॉल्ट हमें लारावेल प्रोवाइड करता है जो कि है यहाँ पर एट्रीब्यूट्स, ठीक है। अब हम इसको सेव करते हैं और यदि मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है कि एंटर नेम, प्लेस होल्डर वगैरह सब कुछ आ रहा है। बल्कि यहाँ पर आपने इनपुट के साथ में आपने नहीं लिखा हुआ है, बट यहाँ से आप उसको चेंज कर सकते हैं अपने component को क्रिएट करते टाइम।
है ना। मैं मैं आपको एक इंस्पेक्ट एलिमेंट करके भी यहाँ पे दिखा सकता हूँ कि क्या क्या चीज़ें हो रही हैं। तो देखिए यहाँ पर टाइप टेक्स्ट आ रहा है, प्लेस होल्डर भी आ रहा है आपको, है ना, और क्लासेस भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। इसी टाइम यदि मैं आईडी भी यदि आ, मैं ऐड करता हूँ, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, तो अब देखिए यहाँ पर आपको आईडी भी देखने को मिलेगी, आईडी नेम करके, है ना। इसी तरीके से आप वहाँ पर कुछ वैल्यू पास कर सकते हैं या नेम पास कर सकते हैं कि उस इनपुट का नाम क्या होना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर वैल्यू मैं आपको पास करके दिखाऊँ तो यहाँ पर देखिए वैल्यू के तौर पे हमने यहाँ पर पास कर दिया कि लेट्स से यहाँ पर यूज़र का नाम होना चाहिए, और ये नेम जो है, जो वेरिएबल है अपना, वो अभी डिफाइंड नहीं है, तो उसको मैं यहाँ पर डिफाइन कर देता हूँ फिलहाल के लिए। तो मैं यहाँ पर करूँगा कि P H P and P H P, और यहाँ पर हमने नेम को डिफाइन कर दिया कि ये हमारा नाम जो है यूज़र नेम करके। इसको सेव करते हैं, इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो अभी देखिए यहाँ पर यूज़र नेम आपको दिख रहा है, है ना। आप इसको चेंज कर सकते हैं या आ, ये एक फॉर्म की एक तरह से वैल्यू हो गई जो हम एडिट फॉर्म करते टाइम हम लोग कुछ इस तरीके से कर सकते हैं, जो कि हमें कंट्रोलर से देखने को मिलेगा। अभी हम क्या करते हैं कि एक और क्लास यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। लेट्स से मैंने यहाँ पे लिखा कि मार्जिन टॉप, मैं इसको सेव करता हूँ और यदि मैं यहाँ पे इसको रिफ्रेश करूँ तो अभी देखिए जो फॉर्म कंट्रोल क्लास है वो हट गई और यहाँ पे जो मार्जिन टॉप की क्लास है वो ऐड हो चुकी है, है ना। बट हम ऐसा नहीं चाहते, हम ये चाहते हैं कि जो हमारी ऑलरेडी यहाँ पे क्लासेस हैं वो भी दिखाई दें और यहाँ पर हम लोग कस्टम क्लास भी ऐड कर पाएँ, है ना। तो उस चीज़ के लिए आप क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे एट्रीब्यूट के अंदर आप मर्ज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा कि एट्रीब्यूट्स मर्ज, और आपको मर्ज करना है जो कि है क्लास, और क्लास के अंदर जो आपकी बूटस्ट्रैप की जो भी क्लास है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अपने केस में है यहाँ पर फॉर्म कंट्रोल, है ना। और फिर अब हम इस क्लास को यहाँ से हटा सकते हैं, अब हमें इसकी नीड नहीं है। तो अभी हम इसको सेव करते हैं और वापस से यदि मैं यहाँ पर रिफ्रेश करूँ इस चीज़ को तो अभी देखिए हमें सब कुछ प्रॉपर मिल रहा है और मार्जिन टॉप भी यहाँ पर ऐड हो चुका है। आप देखेंगे यहाँ पे देखिए फॉर्म कंट्रोल मार्जिन टॉप। तो आप इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं कि अपना इनपुट बॉक्स वगैरह भी आप डिफाइन कर सकते हैं, अपना कोई एक बटन बना सकते हैं जो आप हर जगह आप यूज़ कर सकते हैं, कस्टम बटन वगैरह, और उसकी सीएसएस आप एक जगह कर सकते हैं, है ना। तो आपको बार बार आपको चेंजेस करने नहीं पड़ेंगे आपको अलग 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 जगह पे। अभी हम एक्स अलर्ट को ही देखते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी अलर्ट की चीज़ें थी, यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर हेलो लिखा हुआ है। यहाँ पर आप टाइप पास कर सकते हैं कि ये किस टाइप का आपका अलर्ट होगा, है ना। तो आप यहाँ पर कुछ वेरिएबल आप पास कर सकते हैं। लेट्स से यहाँ पर मैंने यहाँ पर पास किया कि टाइप यहाँ पर डेंजर है, है ना। और आपको alert dot P H P के अंदर क्या करना रहेगा कि यहाँ पर डिफाइन करना रहेगा जो भी आप वहाँ से पास करना आ, करते हैं। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पे एक पब्लिक वेरिएबल लिया जिसके अंदर हमने डाला टाइप, और कंस्ट्रक्टर के अंदर हम इसको एक्सेप्ट करेंगे कि जो भी वो टाइप के अंदर वैल्यू पास करता है आप उसको इस क्लास के अंदर आप ऐड कर दें, और यहाँ पर जो भी वेरिएबल रहेंगे वो सभी एक्सेसिबल रहेंगे आपके अलर्ट कंपोनेंट के अंदर, है ना। यहाँ पर तो अब आप यहाँ पर डेंजर की जगह पे अब आप प्रिंट कर सकते हैं उस टाइप को, है ना, क्योंकि उसके कंस्ट्रक्टर के अंदर हमने उसको ऐड कर दिया है। अब मैं इसको सेव करता हूँ और यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि जो अपने कॉन्टैक्ट के अंदर है तो कॉन्टैक्ट पेज पे चलते हैं। यहाँ पर एक और हम लोग यहाँ पे कंपोनेंट क्रिएट कर लेते हैं जो कि है डेंजर टाइप का ही, बट वहाँ पर हम लोग कर लेते हैं यहाँ पे सक्सेस का। इसको सेव करते हैं।
यहाँ पर यदि मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो अभी देखिए हमें दो कंपोनेंट देखने को मिल रहे हैं, एक जो है डेंजर है और एक सक्सेस है। तो यहाँ पर जो दोनों हमने कंपोनेंट क्रिएट किए हुए हैं उनको हमने क्या किया कि टाइप के थ्रू हमने उसको सेग्रीगेट किया, डिफरेंस है दोनों के बीच में जो कि है टाइप का, है ना। यहाँ से यदि आप एरर मैसेज पास करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको स्लॉट आपको डाला रहेगा। तो जो भी आप एच टी एम एल वगैरह पास करना चाहते हैं या मैसेज पास करना चाहते हो तो आप यहाँ पर स्लॉट के अंदर आप उसको पास कर सकते हैं। और यदि आप इसको रिफ्रेश करेंगे यहाँ से तो आप देखिए एरर मैसेज आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। हमने सक्सेस के अंदर कोई मैसेज पास नहीं किया था, इसकी वजह से वो ब्लैंक आ रहा है अभी, है ना। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सक्सेस ब्लैंक आ रहा है इसलिए क्योंकि हमने यहाँ पर कोई भी मैसेज पास नहीं किया हुआ था। तो अभी हमें यहाँ पर एरर मैसेज देखने को मिल रहा है कि जो भी हमने वहाँ पर एरर मैसेज पास किया वो हमें स्लॉट के अंदर देखने को मिल रहा है। आप इसको एच वन टैग में पास कर सकते हैं या पी टैग के अंदर पास कर सक, कर सकते हैं, वो आपके ऊपर रहेगा। यहाँ पर आप एक स्लॉट को नाम भी दे सकते हैं। लेट्स से कि आप जो है मल्टीपल स्लॉट्स आप ऐड करना चाहते हैं तो आपने एक कार्ड बनाया हुआ है, है ना, कोई आप एक ब्लॉग वगैरह क्रिएट करना चाहते हैं या पोस्ट वगैरह है आपके, उसके अंदर टाइटल वगैरह होता है, बॉडी होती है, है ना, वो सभी चीज़ें मल्टीपल चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि एक्स स्लॉट करके आप यहाँ पे नाम पास कर सकते हैं कि बॉडी के अंदर आपका कौन सा कंटेंट रहेगा, टाइटल के अंदर कौन सा रहेगा, फुटर के अंदर आपको कौन सा कंटेंट रहेगा, ये सभी चीज़ें आप जो स्लॉट के तौर पे आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो अभी हमने क्या किया कि स्लॉट यहाँ पर जो भी हमने जिस नाम से डाला हुआ है वो सभी चीज़ें आपको यहाँ पर ऐड करनी रहेगी। तो यहाँ पर अब आपको स्लॉट नहीं लिखना है, आपको यहाँ पर लिखना है कि जो स्लॉट का नाम है, अब तो अपने केस में यहाँ पर टाइटल और बॉडी दो नाम थे, राइट। तो हमने इसको दोनों को हमने यहाँ पे प्रिंट कर लिया। तो एक को हम जो है एच थ्री में डाल देते हैं और एक को हम जो सिंपल पी टैग में डाल देते हैं। मैं इसको यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ तो अभी देखिए यहाँ पे टाइटल और बॉडी, है ना। अब ये दोनों चीज़ें हमें कहाँ से आ रही हैं, वो हमें आ रही हैं अपने स्लॉट नेम से, है ना। तो जो भी हमने स्लॉट को नाम दिया था यहाँ पे टाइटल और बॉडी, वो सभी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, है ना। आप ऐसे ही आप जब मल्टीपल चीज़ें यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, तो एक फंक्शन भी आप क्रिएट कर सकते हैं। तो लारावेल के कंपोनेंट के अंदर जो भी क्लास है आपकी, उसके अंदर हमने मान लीजिए यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट कर लिया सम नाम से, और यहाँ पे हम लोग यहाँ पे रिटर्न कर रहे हैं इसका सम, जो ए और बी का सम होगा, है ना। तो कभी क्या होता है कि कभी-कभी आपको कुछ फंक्शंस आपको ज़रूरत पड़ती है कॉल करने की अपने कंपोनेंट के अंदर, तो वो फंक्शन आप कुछ इस तरीके से आप कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपने लिखा सम और यहाँ पे आपने वैल्यू आपने पास कर दी। तो यहाँ पर आपको क्या है कि डॉलर साइन आपको लगाना रहेगा और आप उसको एज ए एट्रीब्यूट आप उसको एक्सेस कर पाओगे, जो भी आपने यहाँ पे फंक्शन आपने पास किया हुआ है। तो अभी हम क्या करते हैं कि इसको सेव करते हैं और वापस से ब्राउजर पे यदि मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो यहाँ पे नाइन आना चाहिए। तो लेट्स से देखिए यहाँ पर आपको नाइन आ रहा है, है ना। तो आप कुछ इस तरीके से आप जब फंक्शन आप क्रिएट कर सकते हैं। तो फंक्शन इसीलिए जैसे कि मान लीजिए आपको कुछ आ, यहाँ पे गेट यूज़र वगैरह करना है, है ना, जैसे कि यूज़र का नाम हमें चाहिए, या फिर कुछ कैलकुलेशन वगैरह हो गई, है ना, तो उसके लिए आप यहाँ पर आप चीज़ें पास कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा कि यूज़र फर्स्ट, जो भी आपको यूज़र फर्स्ट मिलता है उसका ईमेल यहाँ से आप रिटर्न कर दो, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना रहेगा कि डेटाबेस सीड करना रहेगा। तो मैं एक बार डेटाबेस को सीड करके आपको दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ से इसको आ, ऐसा करते हैं कि इसको अनकमेंट कर देते हैं और यहाँ पे डेटाबेस का नाम मैं डाल देता हूँ डीबी टेस्टिंग, और यहाँ पे PHP artisan migrate fresh और सीड कर लेते हैं। तो अभी हमने यहाँ से ईमेल हमने पास किया हुआ है और इस फंक्शन को हमें यहाँ पे यूज़ करना है, ठीक है, सम के अंदर। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा कि गेट यूज़र, यहाँ पे हमें कुछ पास नहीं करना है। मैं इसको सेव करता हूँ और वापस यदि मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो यहाँ पर आपको ये बोल रहा है कि यूज़र नॉट फाउंड। ऐसा इसलिए क्योंकि जो हमारी alert dot P H P है उसके अंदर हमने क्या किया कि यूज़र को यहाँ पर इंपोर्ट नहीं किया हुआ है। तो मैं यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो इसके लिए आपको लिखना है यहाँ पर यूज़ मॉडल्स यूज़र करके इसको सेव करो और यहाँ से आप इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर आपको फर्स्ट जो ईमेल आईडी है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, है ना। तो टाइटल, बॉडी और आपको ईमेल आईडी आपको देखने को मिल रही है। इसको यूज़ करने के लिए आप लोग को यहाँ पे नैब बार के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं इसको। जैसे कि आपने यहाँ पे मेन्यू वगैरह आपने क्रिएट किया हुआ है, डायनेमिक मेन्यू आप क्रिएट करना चाहते हैं नैब बार के अंदर, तो वो आप यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हैं कि रिटर्न कीजिए यहाँ से जो भी डेटाबेस के अंदर जो भी आपके लिंक हैं, जैसे कि आपके पेजेस होंगे, उन सभी के लिंक आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो और आप उसको डायनेमिकली आप अपने नैब बार में यहाँ पर दिखा सकते हैं। तो एक अरेंज करने के लिए काफ़ी अच्छा है, यानी कि आप अरेंज कर सकते हो अपने जो भी ब्लेड के अंदर जो भी डेटा है उन सभी डेटा को आप यहाँ पर आप अरेंज कर सकते हो। और कंट्रोलर पे क्या होगा कि बाहर थोड़ा कम रहेगा, है ना। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर भी आप मैनेज कर सकते हो ईजिली। यहाँ पर जैसे कि यदि मैं यूज़र को यदि मैं फैच करके आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं फॉर ईच लूप के अंदर आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं सभी यूज़र्स के लिए। तो जो भी आपके यूज़र होंगे, जैसे कि यहाँ पर अपने पास है गेट यूज़र, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि गेट यूज़र, तो for each get user as user, और यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि यूज़र के जो भी इन्फॉर्मेशन आप उसको अपने हिसाब से आप प्रिंट कर सकते हैं। तो let's say मैं यहाँ पर यूज़र का नाम यहाँ पे प्रिंट कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर लिखा कि नेम, और यहाँ पर एस हटा देते हैं इसका बैक का, इसको हम पी टैग में डाल देते हैं, इसको सेव करते हैं और वापस से यदि मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो आप देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, यानी कि सभी यूज़र्स के नेम आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो रहे हैं, है ना। तो आप इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं कि आप एक फंक्शन को आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं, जो भी आपके कंपोनेंट के अंदर फंक्शन है, और उसको आप सिंपल आप यूज़ कर सकते हैं। आप इसको एक वेरिएबल के अंदर डेटा भी डाल के आप यूज़ कर सकते हैं। तो let's say मैं यहाँ पे एक पब्लिक वेरिएबल बना लेता हूँ जो कि है यूज़र्स नाम से, और यहाँ पर कंस्ट्रक्टर के अंदर हम क्या करते हैं कि उसकी वैल्यू को हम यहाँ पे पास कर सकते हैं। तो या तो आप कंस्ट्रक्टर के अंदर डालिए या फिर आप रेंडर फंक्शन जो है उसके अंदर आप डाल सकते हैं। तो इन दोनों के अंदर आप किसी के अंदर भी डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं इसको सेव करता हूँ और यहाँ पर कंपोनेंट के अंदर आपको यूजर्स की जगह पे आपको अब लिखना है, सॉरी गेट यूजर की जगह आपको लिखना है यूजर्स करके। इसको सेव करते हैं, वापस से मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो देखिए कोई चेंजेस आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं, यानी कि अब ये प्रॉपर चल रहा है, यानी कि जैसा कि पहले चल रहा था वैसा ही, इसमें कोई चेंजेस वगैरह नहीं हुए हैं, राइट। तो आप क्या कर सकते हैं कि यहाँ पर आप जो भी कंपोनेंट के अंदर कुछ चेंजेस चाहते हैं तो आप वहाँ से ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि आ, कुछ डायनेमिक चीज़ें पास करते हैं, जैसे कि आपने पास किया कि भाई यूज़र, यहाँ पे कुछ वेरिएबल आप पास करना चाहते हैं, जैसे कि यूज़र टाइप का वेरिएबल है तो आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। तो आपने यहाँ पर लिखा कि पब्लिक और यहाँ पे आपको लिखना है डॉलर यूज़र करके, ठीक है। और यहाँ पे आप कंस्ट्रक्टर के अंदर आप इसको यहाँ पे एक्सेप्ट भी करेंगे जो भी आप वहाँ से पास कर रहे हैं, यानी कि अपने ब्लेड फाइल से। और यहाँ पर आपने एक्सेप्ट किया कि भाई जो भी हमारा यूज़र है उसको दिस डॉट यूज़र के अंदर आप डाल सकते हैं। और आ, इस चीज़ के लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जो अपना यूज़र है वो आपको नेम आपको डिफाइंड है ऊपर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, जैसे कि टाइप डेंजर था तो वो एक सिंपल वेरिएबल था, बट यदि कोई एक वेरिएबल होता है पीएचपी का तो उसके लिए आपको यहाँ पे कॉलन लगाना रहेगा और फिर यूज़र आपको लिखना रहेगा कुछ इस तरीके से, है ना। तो फिर आप उसको यहाँ पे क्या करेंगे, आप यहाँ पर इसको एक्सेप्ट करेंगे और फिर आ, आप उसको अपने कंपोनेंट के अंदर आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर कंपोनेंट के अंदर हम लोग यहाँ पर एच वन टैग के अंदर यूज़र का नाम जो है वो हम यहाँ पर डिफाइन कर लेते हैं। तो यहाँ पर है अपना यूज़र, इसको सेव करते हैं, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो अभी देखिए यहाँ पर यूज़र नेम आपको देखने को मिल रहा है। आ, इसके अंदर हमने अभी तक देख लिया कि कैसे वेरिएबल का नाम पास कर सकते हैं, कैसे हम लोग इसको चेंज कर सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि इस रिलेटेड कोई क्वेश्चन है आपके मन में तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उसको जरूर जवाब दूंगा। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।